हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैं सीए विकाश शर्मा फिर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे यूट्योब चैनल सीए विकाश शर्मा पर जिस पर मैं लाया हूँ आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट अपडेट जो कि आरोसी की तरफ से दिया गया है आपके एजी चाहते हैं तो आपको आरोसी को रिक्वेस्ट करनी होगी जिसके लिए आपको एक फॉर्म फाइल करना होता था GLN1 और इसकी जो डिवरेट रखी गई थी वो 39 सितंबर 2020 तक रखी गई थी इसका मतलब अगर आप अपनी एजीम की डिवरेट में एक्स्टेंशन चाहते हैं और आप GLN1 फाइल करना चाहते हैं तो ये आपको 29 सितंबर 2020 तक फाइल करना मेंडेटरी था लेकिन आज आरोसी की तरफ से एक अपडेट आया है जिसमें यहाँ पर बात की गई है एजीम की डिवरेट को एक्स्टेंट करने की तो यहाँ पर जो आरोसी की तरफ से अपडे के एक्स्टेंशन से रिलेटेड तो सबसे पहला जो यहाँ पर बात की गई है वो है एक्स्टेंशन आफ टाइम फॉर ओल्डिंग एन्वल जनरल मीटिंग जिसको कि हम AGM कहते हैं फॉर दा फानेंशल यर एंडिट 31st of मार्ट 2020 तो इसकी जो ओरिजिनल डिवरेट बनती है वो 30th September बनती है क्योंकि आप सभी को पता होगा as per section 96 आपको एक AGM held करनी होती है within a period of 6 months from the end of the financial year तो जैसे ही आपका 31st March 2020 पर financial year end होता है उसके बाद आप कुछ है महिने के अंदर एक AGM करनी होती है जो कि 30st September 2020 के अंदर अंदर आपको अपनी AGM करनी होती है लेकिन आप सभी जानते हैं COVID-19 pandemic की वज़े से बहुत सारी due dates में changes किये गए हैं बहुत सारी timelines बदल दी गई है तो ऐसे में यह जो annual general meeting की due date है इसका भी बदला जाना बहुत जरूरी था क्योंकि काफी सारे representations गए थे industry की तरफ से जिसमें उन्होंने ये request की थी कि जो AGM की due date है उसमें कुछ extension दिया जाए तो उन representations को देखते हुए ROC की तरफ से पहले एक notification आई थी जिसमें उन्होंने ये बताया था कि अगर आप अपने AGM के due date को extend करवाना चाहते हैं तो आप वहाँ पर GNL1 form file करके इसके extension ले सकते हैं लेकिन आज इस पर एक बड़ा update आ गया है जहां पर ये कहा गय है कि जो आपके due date है AGM के वह extend कर दी गई है without requiring companies to file GNL1 इसका मतलब यहां पर companies को GNL1 form file करने की जरूरत नहीं है उन्हें extension की approval लेने की भी कोई जरूरत नहीं है यहां पर सभी companies के लिए जो due date है AGM की वह बढ़ा दी गई है तो यहां पर जो new due date रखी गई है AGM की वह 31st December 2020 कर दी गई है तो अब companies को अपनी AGM 30 September 2020 तक करने की जरूरत नहीं है वो अपनी AGM 31st December 2020 तक कभी भी कर सकते हैं क्योंकि यहां पर ROC की तरफ से AGM की due date में extension दे दी गई है तो यहां पर ROC की तरफ से जो update आया है वो कुछ इस तरह से है The approval for extension of AGM up to 3 months from the due date of AGM shall be deemed to have been granted by the undersigned without any further action on the part of company तो यहां पर ROC की तरफ से बात कही जा रही है कि company को अपने level पर कुछ भी नहीं करना है, company को कोई form फाइल करने की जरूरत नहीं है, कोई request नहीं डालनी है यहां पर सभी companies के लिए 3 months की extension दे दी गई है और यह deemed to have been granted by the undersigned मानी जाएगी इसका मतलब ROC की तरफ से deemed कर लिया गया है कि सभी को 3 months की extension दे दी गई है और यह सब जो हुआ है just because of the COVID pandemic की वज़े से हुआ है यहां पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अभी तक यह information और update जो आया है वो ROC Bengaluru, ROC Karnataka, Pune और बहुत सारी states की तरफ से order pass किया जा चुका है और आने वाले कुछी time में remaining states की जो ROC है वो भी अपना order pass कर देगी और इसका आपको update मिल जाएगा यह update था जो ROC की तरफ से आया है आपके AGM की date की extension को लेकर तो अब आपके पास एक enough time है तीन महिने का, अगर आप अपनी AGM अभी तक हैट नहीं कर पाए हैं तो आप उसको properly plan कर सकते हैं और properly आने वाले तीन महिनों में आप उसको हैट करके अपनी compliance पूरी कर सकते हैं I hope आपको पता चल गया होगा कि ROC की तरफ से AGM को लेकर किस तरह का update आया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो please वीडियो को like करिएगा चैनल को subscribe कर लीजेगा साथ में bell icon को भी press कर दीजेगा ताकि आपको मेरे द्वारा लाइगे latest videos की notification मिलती रहे मैं इसी तरह की videos आपके लिए लेके आता रहता हूँ आज की video में केवल इतना ही था जल्द ही मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ नए topic के साथ तब तक के लिए thank you, bye bye